Friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, ड्रीमगर्ल के इस अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दिखाएँगे कि डॉक्टर बताती हैं कि जो आरती है वो प्रेग्नेंट है, इसी वजह से इसे वहाँ पे चक्कर आ गया था, जिस वजह से गिर गई थी। तो सब लोग यहाँ पे बहुत हैप्पी हो जाते हैं कि आरती प्रेग्नेंट है, स्पेशली रघु तो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी होता है और आयशा भी बहुत खुश हो जाती है, लेकिन आयशा दूर खड़ी देख रही होती है और यहाँ पे जो है उसको बुरा लगता है तो वो भाग के बाहर आ जाती है और गार्डन में आके बैठ जाती है। पीछे से मानव भी आते हैं, कहते हैं क्या हुआ, तो इधर आरती भी आ जाती है पीछे से, क्योंकि उसको भी बुरा लगता है कि इस तरीके से आयशा को बुरा लगा। आयशा रोने लगती है, कहती है आप नहीं जानते मेरी दी को इतनी बड़ी खुशी मिली, पर मैं तो उनसे ये कह भी नहीं सकती कि मैं बहुत खुश हूँ। इनफैक्ट मुझे ना कितना बुरा लगा, मेरे अंदर कितना जैसे दम घुट रहा है, मैं नहीं बता सकती हूँ। तभी आरती कहती है ऐसा किसने कहा है। आरती समझाती है कि ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा किसने कहा है ऐसा। दरअसल बात यह है कि रघु जी ना मुझको लेके बहुत प्रोटेक्टिव हैं, क्योंकि ना पहले भी ऐसा हो चुका है ना कि वो मुझे खो चुके हैं, इसलिए उनको बहुत डर लगता है, इस वजह से उन्होंने ऐसा कह दिया और उसके लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वो तुम्हें पसंद नहीं करते हैं या ये। तो आयशा सोचती है, कहती है अच्छा ठीक है, हाँ ये बात हो सकती है कि वो मुझसे नफ़रत नहीं करते हैं, असल में वो तुमसे बहुत प्यार करते हैं ना, इस वजह से वो ऐसे कह देते हैं, चलो कोई बात नहीं। फिर वो आरती को कंग्रेचुलेशन करती है कि मासी की तरफ से होने वाली बेबी को मम-, बेबी की मम्मी को ढेर सारी बधाई, कंग्रेचुलेशन। फिर दोनों गले लग जाते हैं और बहुत हैप्पी होते हैं। इधर दिखाते हैं कि डॉक्टर रघु से कहते हैं कि समझ क्यों नहीं रहे आपका ये एटीट्यूड जो आयशा जी की हालत को और ज़्यादा ख़राब कर सकता है। तो रघु कहता है कि कौन सा एटीट्यूड, कौन से एटीट्यूड की बात कर रहे हैं आप, वो पागल बना रही है हम सबको, और वो बिल्कुल ठीक है, वो पागल बना रही है बस इन सब चीज़ों से बचने के लिए। वो कहता है कि आपकी रिपोर्ट्स भले कहती हों कि वो बीमार है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि वो बिल्कुल ठीक है और ये सब सिर्फ ड्रामा कर रही है। तभी आरती कहती है कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं रघु जी, आपको जो मानना है वो मानिए, लेकिन हमारे पास एक ही रास्ता है, ये याद रखिए कि हमें उसके साथ प्यार से पेश आना होगा, तभी कुछ हो सकता है। वो सच बोल रही है या झूठ बोल रही है, ये तो हमें तभी मालूम पड़ सकता है।
जब हम उसके साथ अच्छे से रहेंगे और उसका भरोसा जीतेंगे, क्योंकि अगर वो सच बोल रही होगी तो इन सब तरीकों से उसकी मेमोरी जो है।
प्रूव हो जाएगी, और अगर वो झूठ बोल रही है तो वो कोई ना कोई गलती कर बैठेगी। इसके लिए हमें उसका विश्वास जीतना होगा, हमें उसको अपना सपोर्ट देना होगा।
ये तभी हो सकता है। फिर वो कहती है, रघु जी प्लीज़ एक बार आप उससे बात कर लीजिए। रघु का मन नहीं मान रहा होता है, तभी वहाँ पे आशा आ जाती है और वो खड़ी होती है, फिर वो चली जाती है। तो फिर से आरती कहती है, रघु जी प्लीज़ एक आखिरी बार आप बात कर लीजिए और चलिए मेरे साथ। फिर वो उसको ले, उनको रघु को लेकर जो है वो आयशा के कमरे में जाते हैं। यहाँ पे आयशा बैठी रो रही होती है। तभी आरती कहती है, आयशा रघु जी तुमसे कुछ कहना चाहते हैं। तो रघु कहता है, आयशा मुझे तुमसे इस तरीके से बात नहीं करनी चाहिए थी, I am sorry.
तभी
आयशा उठती है और रघु के गले लग जाती है और कहती है, आपने ऐसा कह के मेरे मन का बोझ जो है वो हल्का कर दिया। और तभी फिर एकदम से उसे याद आता है कि अरे वो तो रघु के गले लगी है। वो फ़ौरन दूर हट जाती है और कहती है कि सॉरी। कहती कि तभी रघु कहता है कि वो असल में मैं ना आरती को लेके कुछ ज़्यादा ही ओवर प्रोटेक्टिव हूँ। तो आयशा कहती है कि ये तो बहुत अच्छी बात है।
आरती दी को देखती हूँ तो सोचती हूँ कि अब तो आरती दी की ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी और वैसे भी आरती दी तो अब हम सबको एक नई खुशी देने वाली है और मैं मासी बनने वाली हूँ, आप पापा बनने वाले हैं।
आयशा कहती है रघु से कि रघु जी मैं एक बात कहूँ कि जब तक आरती दी की इस हालत में मैं उनके साथ रहूँ, जब तक उनकी डिलीवरी नहीं हो जाती तब तक मैं उनका ख्याल रखूँ। तो आरती जो है रघु को इशारा करती है कि हाँ कह दो, तो वो कहता है ठीक है।
आयशा बहुत खुश हो जाती है और खुशी के मारे वो आरती के गले लग जाती है। और फिर आगे दिखाते हैं कि यहाँ पे जो है आयशा आरती को लेकर डॉक्टर के यहाँ पे आती है। तो आयशा ही डॉक्टर से सारी बात कर रही होती है, आरती देखती है, बहुत खुश होती है। फिर ये लोग घर आ जाते हैं और बच्चे का नाम सोचने लगते हैं, ढेर सारे नाम ये लोग लिखते हैं और काफ़ी हंस रहे होते हैं। तभी ये लोग रघु और मानव आ जाते हैं, कहते हैं ये क्या हो रहा है? तो कहते हैं कि हम गर्ल का, बेबी गर्ल का नाम लिख रहे हैं, क्या नाम रखेंगे? तो मान मानव कहते हैं ये कौन सी बात है, बेबी बॉय नहीं हो सकता है क्या? तो ये इन दोनों, ये लोग आयशा और ये दोनों कहने लगते हैं नहीं, वो कहती है कि गर्ल होगी तो मानव कहते हैं बॉय। तो ये दोनों आरती और राघव रघु खूब हंसने लगते हैं कि ये दोनों कैसे बच्चों की तरह लड़ रहे हैं। फिर यहाँ पे दिखाते हैं कि जो ये लोग शाम के टाइम पे ना रात में आयशा जो होती है वो आरती को गार्डन में टहला रही होती है। फिर सुबह में घर पे ना डॉक्टर साहब आते हैं और वो बताते हैं कि बहुत अजीब बात है कि आयशा की अभी तक साल भर हो गया है याददाश्त नहीं आई है और वैसे तो आ जाती लेकिन इसका केस ऐसा है कि अभी तक आई नहीं है। तो रघु कहता है क्या मतलब है, तो उसको सज़ा नहीं होगी? तो तो
पुलिस कहती है कि इंस्पेक्टर कि हाँ अगर ऐसा है तो नहीं होगी, लेकिन हाँ हमारे अंडर में ही रहेगी, लेकिन घर में रहेगी। तो रघु कहते हैं ये कौन सी बात हुई? तो कहते हैं हाँ। हम आगे देखेंगे कि आशा दौड़ती हुई आती है, कहती है रघु जी जी आ ये जो आरती को लेबर पेन स्टार्ट हो गए हैं। और तभी फिर ये लोग जो है आरती को लेके हॉस्पिटल के लिए भागते हैं। ये लोग हॉस्पिटल जाते हैं, रघु बहुत परेशान हो रहा होता है। तो आयशा कहती है कि आप इतना परेशान क्यों हो रहे हैं, ये तो खुशी की बात है और आप बेबी गर्ल चाहते हैं ना, लक्ष्मी देखिए लक्ष्मी आएगी। तभी सिस्टर आती है और कहती है आपके घर में लक्ष्मी आई है। तो ये लोग खुश हो जाते हैं, सब खुशी के मारे ये लोग गले लग जाते हैं। फिर वो कहता है कि मैं मिलने जा सकता हूँ, तो कहती है हाँ थोड़ी देर में। फिर ये लोग अंदर जाते हैं मिलने, तो वहाँ पे ये लोग आरती से और बेबी से मिलते हैं और बहुत खुश हो रहे होते हैं। तो रघु जो है बेबी को उठाता है, उसको खिलाता है। तभी आयशा कहती है मैं भी खिला लूँ, तो वो भी उसको गोदी ले लेती है और उसको खिलाती है। तो फिर इधर जो है रघु जो है आरती को देख के बहुत खुश हो रहा होता है कि इसने बेबी दिया है, तो ये लोग बहुत हैप्पी होते हैं। फिर यहाँ पे जो है इस बेबी को खिलाने के बाद फिर बेबी को जो है आरती ले लेती है, आरती को दे देते हैं। फिर यहाँ पे दिखाते हैं कि ये लोग ना जब फिर घर आ जाते हैं, यहाँ पे ना आशा होती है बेबी और इनका वेलकम करती है, बहुत अच्छे से वेलकम करती है वो। फिर सब सारे के सारे ये लोग घर के अंदर आते हैं तो आरती सारा देखती है, डेकोरेशन बहुत ही अच्छी हुई होती है। तो कहती है कि ये सब आप लोगों ने किया है, कितनी अच्छी डेकोरेशन की है। तो वो काफ़ी देख के सब बहुत खुश हो जाती है, कहती कितना जो आयशा है ना कितना बदल गई है ना, देखो कितना अच्छा उसने डेकोरेशन किया है, कितने अच्छे से सजाया है। फिर आयशा जो है अब बेबी को कहती है कि मैं ले लूँ, फिर वो बेबी को आयशा ले लेती है और उसको खिलाने लगती है और फिर थोड़ा सा दूर निकल जाती है बेबी को लेकर। और इधर आरती कहती है आयशा को देखो बिल्कुल चेंज हो गई है ना, कितना बिल्कुल लगता ही नहीं है कि पहले वाली आयशा। फिर वो जो आयशा होती है ना वो उसके लिए बेबी के लिए गिफ्ट लाती है, एक चैन वो उसको गले में पहना देती है कि मासी की तरफ से ये गिफ्ट है। फिर उसको वो लेके थोड़ा दूर निकल आती है। फिर पता है फिर वो कहती है कि कि जितना रोना है रो लो, अब वैसे भी आरती तुम्हारी मम्मी नहीं है, मैं हूँ, मुझे अच्छी तरीके से पहचान लो, आयशा तुम्हारी मम्मी है। फिर यहाँ पे खड़ी उसको कह रही होती है चुप चुप, तभी वो आ जाती है आरती, ये घबरा जाती है। वो कहती है अच्छा मौसी के साथ अब बहुत खेल ली, हाँ चलो, तो वो कहती है इसको फीड करा देती हूँ। तो फिर आरती जो है बेबी को ले लेती है और बेबी को लेके वहाँ से चली जाती है। तभी जो है ऐसा सोचने लगती है कि कि इन लोगों को साल भर तक उसने बेवकूफ़ बनाया होता है ना तो बड़ी खुश होती है। और यहाँ पे ये आरती भी बेबी को लेके आती है, रघु और आरती जो है बेबी को लेके रूम में चले जाते हैं। तो रघु कहता है कि आरती से कि सारी दुनिया की खुशी एक तरफ और ये खुशी एक तरफ होती है ना, तुमने थैंक यू आरती, तुमने हमें मुझे कितना प्यारा बेबी दिया है। तो दोनों खुश होते हैं। आरती कहती कान्हा जी जैसे हमेशा आपने मेरा ख्याल रखा है वैसे ही आप मेरे बेबी का भी हमेशा ख्याल रखना। तो ये दोनों बहुत खुश होते हैं। रघु उसको खिला रहा होता है, वो कहता है सच में मैं बहुत खुश हूँ और ये खुशी तो सच में बिल्कुल ही अलग है। और ये दोनों बात कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पे मानव आ जाते हैं। मानव कहते हैं कि वो मैं समझा बेबी सो रहा है, वो कह रहे हैं नहीं बेबी तो नहीं सोती है, बेबी तो जगती रहती है। तभी मानव कहते हैं हाँ और वो उसके नामकरण के लिए मैं आया था। तो आरती कहती हाँ मैं सोच ही रही थी। तो कहते हाँ और क्या। मानव कहते मेरा डबल डबल रिश्ता नहीं है, मैं मामा भी हूँ मैं मौसा भी हूँ। तो रघु कहता हाँ तो फिर डबल डबल आपकी ज़िम्मेदारी भी है। तो मानव कहते हाँ हाँ बिल्कुल डबल डबल ज़िम्मेदारी मेरी है और मैं बिल्कुल निभाऊँगा इसको। और फिर यहाँ पे देखते हैं कि फिर वो यहाँ पे जो है सुषमा आ जाती है। और इधर ये जो होती है आयशा बातें इन लोगों की छुप छुप के सुन रही होती है। सुषमा के आने की आहट सुन के ही एकदम से भाग जाती है। सुषमा आती है, कहती है कि डॉक्टर साहब आए हैं और इंस्पेक्टर। तो ये लोग कहते हैं कि तभी रघु कहता है मानव से कि आपने बुलाया? वो कहते हैं नहीं मैंने नहीं बुलाया। फिर ये लोग जाने लगते हैं तो आरती कहती है सुषमा से कि बेबी का ध्यान रखना, जग रही है लेकिन इधर उधर पिलो लगा देना ताकि वो गिरे ना। फिर वो भी वहाँ से चली जाती है। इधर ऐसा सोचती मैंने साल भर तक इतना ड्रामा किया है कि इस सब चीज़ों से बचने के लिए और फिर ये आ गए हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना। वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर।